तो गाइस आज हमारे पास एक यूनिक प्रोडक्ट है। यूनिक इसलिए क्योंकि हमारे सामने है ब्रेजा का बेस वेरिएंट। अब आप में से काफी सारे लोग ये कहेंगे कि यार बेस वेरिएंट देखने से तो लगता नहीं है, तो बात आपकी सही है, ये बेस वेरिएंट ही है, लेकिन इसमें डीलरशिप ने कुछ एक्सेसरीज को इंस्टॉल किया है जिसकी वजह से इसका जो लुक एंड फील है ना वो आपको प्रॉपर ZXI variant जैसा लगेगा। और उसी के साथ ये जो वर्जन है ये CNG वर्जन है, तो आपको एक चीज का और अंदाजा हो जाएगा इसमें कि आपको बूट स्पेस कितना मिलता है और क्या इस वेरिएंट को आपको कंसिडर करना चाहिए या फिर नहीं। बाकी सारे फीचर्स के बारे में, सारी एक्सेसरी प्राइस लिस्ट के बारे में हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं इस वीडियो में। लेकिन एक काम करते हैं कि शुरुआत करते हैं इसकी बैक साइड से और देखते हैं कि वहां पे आपको स्पेस कितना मिल जाता है बूट में, क्योंकि असल में लोग CNG कार तो परचेज कर लेते हैं लेकिन बूट स्पेस भी उसका मायने रखता है कि आपका उसमें लगेज आ भी पाएगा या फिर नहीं। तो चेकआउट करते हैं पहले उसे। तो इस ब्रेजा में जो आपको बूट स्पेस मिलता है वो मिलता है 328 लीटर्स का, लेकिन जाहिर सी बात है कि ये CNG वर्जन है तो ऑब्वियसली ये सिलेंडर जो है वो थोड़ा सा स्पेस को ऑक्यूपाई करेगा ही करेगा। तो इतना इसने स्पेस ऑक्यूपाई कर लिया है और यहाँ पे आपको जो बूट स्पेस मिलता है वो ऑलमोस्ट आपको इतना मिलता है कि आपके यहाँ पे दो बैग स्टोर हो सकते हैं, कुछ इस टाइप के बैग। इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपरली प्लेस हो चुका है और इसके साइड में इसी टाइप का एक और बैग आराम से प्लेस हो जाएगा। यहाँ पे सिलेंडर के नीचे भी आपको थोड़ा सा स्पेस देखने को मिल जाता है जिसमें अभी हमने करंटली टूल किट रखी है, लेकिन यहाँ पे आपका छोटा मोटा और थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है जिसमें आप अपना कुछ ऐसा सामान रख सकते हैं जो आप चाहते हैं कि किसी तरह से एक्सपोज ना हो। तो 328 लीटर्स का जो बूट स्पेस आपको यहाँ पे मिलता है वो आपको डिसेंट मिलता है। और इस सिलेंडर की वाटर कैरिंग कैपेसिटी की बात की जाए तो 55 लीटर्स की वाटर कैरिंग कैपेसिटी आपको सिलेंडर में मिलती है। और मारुति सुजुकी क्लेम करता है कि Brezza CNG आपको 25 किलोमीटर पर किलोग्राम तक की फ्यूल एफिशिएंसी ऑफर कर सकती है। अब गाइस वैसे तो LXI variant अभी हमारे सामने है और LXI variant की अगर एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है 9.14 लाख रुपीस। लेकिन जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसे ZXI वाला लुक देने के लिए इसमें कुछ एक्सेसरीज लगवाई हैं। तो क्या-क्या खास बात है वो चीज मैं आपको बताता हूँ। LXI variant में आपको पता होगा कि आपको फॉग लैंप्स नहीं मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे तो मिल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो एक्सेसरी लगाई गई है उसमें आपको फॉग लैंप्स भी इंस्टॉल किए गए हैं। इसके अलावा ऊपर की साइड आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, लेकिन ये जो हेडलैम्प्स है वो आपको हेलोजन यूनिट में मिलेंगे, जैसे कि आपने ऑलरेडी देखे होंगे LXI variant में। यहाँ पे भी आपको छोटी मोटी एक्सेसरी देखने को मिल जाती है जो कि इसका लुक को एनहेंस करती है। और यहाँ पे साइड प्रोफाइल में जैसे ही आप आएंगे तो LXI variant में एलॉय व्हील्स तो मिलता नहीं, लेकिन ZXI variant बनाना है इसे तो एलॉय व्हील्स तो प्रोवाइड करना ही पड़ेगा। तो इन एलॉय व्हील्स की जो प्राइस है वो रखा है मारुति ने 40,800 रुपीस के आसपास, यानी कि आप 41,000 उसे मान सकते हैं। और ये जो एक्सेसरी जो भी इस कार में लगाई गई है वो मारुति सुजुकी की जेन्युइन एक्सेसरी है। तो ये एलॉय व्हील्स हैं, ये बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं इसमें देखने में। इनका जो साइज है वो है 16 इंचेस का। ओआरवीएम के ऊपर डीकैल लगाए गए हैं जिसका प्राइस भी आपको डिफरेंट ही मिलेगा। बाकी इंडिकेटर्स आप देख सकते हैं ओआरवीएम्स में। यहाँ पे आपको बॉडी क्लैडिंग के ऊपर थोड़ा सा गार्निशिंग मिल जाती है डिफरेंट टाइप की, डोर वाइजर आपको मिल जाते हैं और क्रोम से फिनिशिंग यहाँ पे आपको मिल जाती है। तो ओवरऑल जो ये एक्सेसरी है ना वो इस कार का लुक बहुत ही ज्यादा एनहांस कर दी है। अब गाइस अगर आपको डिटेल में जानना है इन एक्सेसरी के बारे में, यानी कि कौन सी एक्सेसरी कितने प्राइस में लगाई गई, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं हमने इसकी पूरी प्रॉपर प्राइस लिस्ट आपको दी है। हमारी वेबसाइट पर जाके आप इसकी प्राइस लिस्ट पूरी चेकआउट कर सकते हैं।
बाकी मैं एक बार डोर ओपन करके आपको दिखा देता हूँ यहाँ से कि कैसे कैसे एक्सेसरी यहाँ पे और लगाई गई है। सबसे पहले का इस यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है हमारा टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम और वो चीज़ आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सोनी का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम लगाया गया है और इसका जो प्राइस है वो है ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़। अगेन मैं आपको यही चीज़ बता दूं कि ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो मारुति सुजुकी की जेन्युइन एक्सेसरी में आता है, तो इस वजह से वायर कटिंग की प्रॉब्लम या वारंटी वाइड की कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि ये डीलरशिप ने इंस्टॉल किया है। बाकी एंड्रॉइड ऑटो एंड एप्पल कारप्ले की फैसिलिटी आपको मिल जाती है यहाँ पे। स्टीयरिंग व्हील देख सकते हैं आप, स्टीयरिंग व्हील पे आपको कवर देखने को मिल जाता है। ये जो वेरिएंट है बेस वेरिएंट है, इस वजह से यहाँ पे आपको स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स के बटन्स नहीं मिलेंगे। दूसरा एसी की बात करें तो एसी आपको यहाँ पे मैनुअल ही एसी देखने को मिलने वाला है, जैसे कि आपको ऑलरेडी LXI वेरिएंट में हमने काफी बार देखा होगा। इसके अलावा इस कीज आप देख सकते हैं, कुछ ऐसी कीज मिलती है, रिमोट की आपको मिल जाती है, बट आपको फिजिकल की भी मिलती है, यानी कि आप इसे यहाँ पे इंसर्ट करेंगे और आप इससे कार को स्टार्ट कर पाएंगे। इसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं स्कफ प्लेट आपको मिल जाती है Brezza की। साथ ही साथ इस साइड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मारुति सुजुकी के लोगों का प्रोजेक्शन मिल जाएगा देखने को, जो कि नाइट में देखने में बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है। ये चीज आपकी मर्जी है, आप लगाना चाहे नहीं लगाना चाहे। इन सभी एक्सेसरी का जो प्राइस लिस्ट है वो हमने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं अपनी मर्जी से। लेकिन मैं बात करता हूँ पहले इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की। गाइस अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको जो सोनी का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है उसकी वजह से टच रेस्पॉन्स जो है वो कमाल का है, देखने में भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। लेकिन मैं आपको ये चीज़ नहीं दिखाने वाला हूँ, मैं दिखाता हूँ आपको इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा। ये मैंने रिवर्स पे लगाया और यहाँ पे आप कैमरा क्वालिटी देख सकते हैं, आपको काफी अच्छी खासी कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाती है। जैसे कि आपने देखा होगा कि काफी सारे लोग आफ्टर मार्केट कैमरा तो लगा लेते हैं अपनी कार में, लेकिन उस टाइप की क्वालिटी नहीं मिल पाती। लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्वालिटी बहुत ही अच्छी खासी मिल रही है। बाकी इसके अलावा आप इंटीरियर देख सकते हैं इसका, आपको काफी अच्छे खासा देखने को मिलेगा इंटीरियर, मतलब कि आपको एक ZXI वेरिएंट वाला फील आएगा। ऑल्दो ये है वेरिएंट LXI वेरिएंट. सीट की अपॉल्स्ट्री की बात करें तो अपॉल्स्ट्री भी यहाँ पे मारुति सुजुकी के जेन्युइन एक्सेसरी से लगाई गई है। अगेन आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक करके इनका प्राइस लिस्ट प्रॉपर चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी आपको छोटी सी एक्सेसरी देखने को मिलती है, जिसकी वजह से ये जो कार है वो बहुत ही ज्यादा रगेड लुक वाली लग रही है। अब हम चलते हैं इसकी रियर सीट में और स्पेस देखते हैं एक बार। तो स्पेस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको डिसेंट अमाउंट का स्पेस मिल जाता है। लेग रूम मेरी हाइट के हिसाब से इनफ है और मेरी जो हाइट है वो है फाइव फीट एट इंच। मेरे हिसाब से हेडरूम भी यहाँ पे आपको इनफ ही मिल जाएगा देखने को। बाकी शोल्डर रूम यहाँ पे अच्छा है और सबसे अच्छी बात ये लग रही है कि जो अपॉल्स्ट्री यहाँ पे यूज़ की है, एक्सेसरी में जो अपॉल्स्ट्री लगाई गई है उसकी वजह से कार जो है बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लग रही है। ऐसा बिल्कुल फील नहीं आ रहा है कि ये बेस वेरिएंट है और शायद आप में से काफ़ी सारे लोग बता भी ना पाएँ कि ये वाला वेरिएंट एक LXI वेरिएंट है। बाकी हमने आपको एक बार ब्रीफली समझा दिया कि क्या क्या एक्सेसरीज में लगाई गई हैं, स्पेस हमने बूट स्पेस आपको टेस्ट करा के दिखा दिया। अब आप बताइए हमें नीचे दी कमेंट्स में कि कैसे लगी आपको Brezza CNG और पर्टिकुलरली क्या आप इस वेरिएंट को कंसिडर करके उसमें एक्सेसरी लगवाएंगे या फिर नहीं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.